आप सब का स्वागत है अमरोजाला.com में मैं एन अरजुल आपके साथ हूँ आज हम जिस सक्षियस से मिलने जा रहे हैं वो किसी परीचे का मुहताज नहीं है पूर्वोत्तर भारत का एक छोटा सा राज्य है शांत सिक्किन जो प्रयाटन का बहुत बड़ा केंद्र है और महा के मुख्यमंत्री श्री प्रेम सिंग तमांग जी से आज हम बात करने जा रहे हैं जिनको लोग यहाँ पर प्रेम से गोले कहते हैं और उनको इतना प्रेम आप देख सकते हैं कि सर की जो मुष्कान है वह आपको बता रही है कि जनता के साथ उनका कनेक्शन कितना है किस तरह की भावनाय उनकी जनता के साथ जुड़ी हुई है और चुनाव के इतने बीजी सीटूल में सर ने अमरुजाला के लिए समय निकाला सर इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंकि और आपको भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आप भी ब्यास्त समय निकालके मेरा अपना शरकारी आवाश में आए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ और सवागजना चाहता हूँ सर सबसे पहला यह कि 25 साल की एक सरकार को धरकिनार कर सुप्रियम की जन्ता ने आपको प्रेम दिया किस तरह की सेवा कर रहे है सर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सिक्कीम का जनता ने SDF पार्टी को 25 साल तक मौखा दिया लेकिन ये 25 साल में SDF सरकारे जनता को गुम्रा करके राखा कि जनता को मैं आपको लाखपती बनाऊंगा करोरपती बनाऊंगा ये ऐसा एक जासा जुटा वाद़ करके राखा और बाद में जो जनता ने समझ लिया सिक्किम का जनता ने ये SDF पार्टी एक जुट का पार्टी है SDF पार्टी ने कुछ भी जनता के लिए नहीं करेंगे और बस SDF पार्टी और SDF सरकार करेंगे तो उनका परिवार का करेंगे उनका बेपार का समराजय को बढ़ाने के लिए करेंगे और विशेश रुपसिद दो-चार आत्मी को बढ़ा बने काम करेंगे लिए गरीब के लिए काम नहीं करेंगे और गरिब को हर चुनाव में बस खाली चुनाव के आगे ही उनको कोई सालेध देना कुछ देना तो चुनाव के आगे उनको कोई सावलेध देना और फडरेया ने कभी भी जन्ता खंधा, नहीं काम नहीं किया, SDF पार्टी का सरकर नहीं, इसलिए सिकीम का संपुना जनता ने SKM पार्टी को विश्वास करके, भरोसा करके, ब्यवस्त परिग परदन के नाम में 2011 में हम लोग को चून के सरकार में रखा है, और हमने भी पांच साल का कारेकाल पूरा किया है, मैं इसलिए जनता को पहला ही, मैं जनता को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, हम लोग को SKM पार्टी को पांच साल सरकार चलाने के लिए मौका दिया, और हम लोग ने जो चुनाओ के समय में जिन्दा भी वादे किये थी जनता को, हम लोग ने ये पांच साल में हम लोग ने वो वादे को पूरा किया, लेकिन आप सबको मालुम है पाँस साल में जो गुजरा है जो चनावते के साथ हम लोग में लड़ा है वो सबको मालुम है देश को मालुम है और विश्चों को भी मालूम है क्योंकि 2020 में जो हम लोग ने 2019 में हम लोगे सरकार बनाया 2020 में हम लोग काम करने के लिए पुरा तयार था लेकिन विश्चों महामारी बैसिक महामारी जी सर मेरा अगला सवाल इसी पे है कोविड-19 के कारण हम लोग ने वो समय नहीं मिला और 2021 में बैसा हुआ दोस्ता दोस्ता लाहरु तुला लेकिन हम लोग ने यह सब को छोड़के हमने जो करना था सखिम में जो स्वास्ता के छेत्र में काम करना सिक्षा के छेत्र में काम करना जितना भी हमारा योजना है जो गाउं गाउं में पसना गरीब के लिए जरा वो हम लोग ने शुरू किया है सर जैसे ही आपको जनता ने एक मोका दिया और कोविड आगी कोविड से आप किसी तरह से निकले उसके बाद जो है बाढ़ा गई इसके बावजूद आपने सिक्किम की जनता के लिए कौन-कौन से ऐसे प्रयास किये जिसे उनका जीवन बदल गया सबसे पहला तो हमारा प्रायटी था स्वास्ता क्योंकि यहां का सिक्किम का लोग जिदना भी बीमार होता तो वह बहर जाना पड़ता था आपको मैं उधारन देना चाहता हूं पच्छी साल के सरकार में हमारा सिक्किम में ज्यादा तर हमारा डायलेसिस पैसन है या किट्नी का पैसन है या डायबेटिक पैसन है इसके कारण हमारा पैसन जितना भी बीमार है वह डायलेसिस करना उनको जरूरी है लेकिन पच्छी साल के सरकार में सिक्किम का एक भी अस् पर गुजित्व स्टूरी से कौड़ से लड़ते हुए हम लोगमें सरकार जब हाया उसी दोरान आने के बाद ही हम लोगमें हम लोगमें सोचा कि है हम जितना अवी लोग अभी टा Layer Services के लिए तो लोग भाब जाने पड़ा है नजदिक तो नजदिक शिलगरी या कलकटा डिली चिननाय बेंगलोर और जो भी जाना पड़ा हूं करेंगेगे इसलिए हम लोग ने सरखार आने के एक साल के अंदर हम लोग ने हैं हमलोग को बीट के समय में है हम Burland की सेंटर समय में हम लोग यह वह सिखता सब्ली करकी कि जो फोब यह जघंगे जए फिर और हम लोग ने पूरा रिखिर करें sonok rays करें sonok उसके पाद कैंसर का खुल वह मैं वह वाजर है शो हिक利भ रहते हैं है क्या मो कहले टेजंट्मे बाहर इसम ह अजिक सिलगडी का रंगपानी, नहीं तो देल्डी, खलकटा, महलोर सब यहां जाना, बहुत खर्चा होता था, बहुत दिकत, बहुत समश्य होता था, लेकिन अबी पचीज साल में उल्ट तो हम लोग ने अबी सुरू किया, हम लोग ने कैंसर का कैमो और रेडिशन का सेंट यृशन का करना है, अभी हमारा जिद्दा भी ट्रिटमेट यहां होना है, जैसे कितनी का ड सुझा को तृषन को यहां तृपमें होगा इसे तरह से हम लोग में होता में स्याइब हो, और हर गोरू में हम लोग ने बहलेज क्लिक शुरु किया, मुबाल बहलेज क्लिनेक, जो एक गाड़ी है, अबुलेंस है, अबुलेंस के साथ डक्टर और नॉर्सेज जाके गाउं गाउं में टेस्ट करता है, चेक करता है बीमारियों को और दभए होँ पर देता है, प्री दभए हम लोग डिस्टिपृट करता है, इसके बहुज़ुर हम लोगने हर अस्पिताल को अब्रेट करने हम लोग ने काम जैसा नामची में नामची एक डिस्ट्रिक है जहां पर हमारा गेजिंग जिल्ला और सुरिंग जिल्ला के जितना भी बीमारिय वहां था था वह एक सेंटर था लेकर वहां पर 1975 से पहला जब सिकीम अमलब भारत का हिस्टा नहीं था उसी समय में बनाया हूँआ घाल था ता था है हर शेत्र में में हमनों कैम करतो हम कहीं करतों हमने के बाद हम हमने सद्रिक दो सर्कार्य क्लक्र आधेश निका लें Hem שה एक शरी कर्यादत हमारह साथै से जाड़ाभी तो अभी वह कंपनी को हमनों निज़ें हैं तो वह कंपनी को हम नोन को फंडिंग करना पड़ेगा इस पंसर करना पड़ेगा अभी हमारा सिकिम में इस फंसर जो सिश्टम अभी नहीं है ऐसा हर चेत्रा में हम लोग काम करें जी सर यह एक यह राजी जो है वो इंटरनेस्टल बॉर्डर के साथ जुड़ा हुआ है तो केदर सरकार को आपको किस तरह की मदद और किस तरह का सही होग में जाए सब्सक्राइब अभी तीन इंटरनेस्टल बॉर्डर है तीन अंतराश्ट बॉर्डर जैसे एक तो चाइना है पथुला गुरुदुगमा और एक तो नेपाल बॉर्डर है एक तो भुटान है तो जो सिकिम का हमारा नागरी का हमारा हम्हेर राज्या हमारा देश फिरक्षिद होना चाहिए द्भीचार के अगारा में हमलोग क्यंकार का कंश्चाने हैं इसलिए मैं के अंदर सर्कार को हर बार जो भी सिच्वेशा रात हूं इस यह था कि यहां पर टूरिजम का बहुत बड़ा दो तरह के एक तो रिलीजिन टूरिजम एक इको टूरिजम इस इन दोनों एक ऒगे ताकि यह और बड़े और यहां की जो युवा है उसको रोजगार मिले उस तरह से पहला से कम का टूरिज्म छे मैना के लिए था जो सीजन होता season के उपर निर्वर करता था लेकिन अभी ये whole season हो गया block मेंट होड़ा है पुरा हम लोग ने क्या किया जो religious tourists हम लोग हम लोग प्रोमोट किया है हर religious stories में हम लोग tourism का बढ़ाने के road का जो बनाना है road बनाना है carpeting करना है करें हम इंग रहे हैं जो जो पहला का चर नहीं था पूरा पूर ठीटिंग कर आप कार में क्या है तो हम लोग रोड के सेक्टर систем कर तूरिजम के अगर बढाना है तो हम लोग उस पूरा ओस्टेक करना है तो उसके बावजूद भी उसके अलावे हम लोग भी भीलेश टूरिज्म को हम लोग बढ़ा रहा है हो मिस्टे को पूरा अभी टूरिस्ट ग्यांटक नहीं आता है वो लोग शीदा गहुं चला जाता है और हम लोग जैसे पहला तो हर टूरिस्ट को रंफु में आना पड़ जाने के लिए अगर इचुक है टूरिस्ट तो वहाँ पर जाकर प्रमिट ले ले सके लेकिन पहला था यहां ग्यांटक में सेंटर था तो एसा करके हम लोग अभी विलेश टूरिज्म को बढ़वा देने के लिए हम लोग ने होम इस्टे मेगा होम इस्टे में करीब करीब है निए दो हजार से जादा हो मिस्टे बनेंगे और यह ट्रैडिशनल बनाना परेगा अपना अपना मनमानी से नहीं होगा उनको एँ पासे की मेचा गर बनाना होगा अगर यह तो सकी मेचने पाली का गर बनाना होगा तारी तो नो इसको समझ Means औहहाना ऑ हम लोग यूद है उनको हम लोग दे रहा है ताकि वहां से उनका मलब आए बढ़े उनका ब्यवासाई चले इसलिए हम लोग इसमें प्रबोर्ट कर रहा है पुझा और हम लोगों के लिए उस बारे थोड़ा है तो बिसे सुपसे मैं इस बार जन्ता के समक्सा में मैंने रहा नव गरेंटी बना वी आ रहा जो पक्रेपों के नव बार अपनी थूटा थे मैं रहा है रहे क्या 정확 मूर्ति है तो नौ गैरेंटी में हम लोग के आने वाले थे आने वाले हम काम करेंगे पांच साल में काम करेंगे और काम करने के बार यह नौ गैरेंटी है जो हम पूरा काम करेंगे उसके बार हम 29 के चुनाव में जाएंगे यह नौ गैरेंटी को काम करके तो हम यह नौ गैरेंटी में हम तो इस बार क्या लगता है आपको कि आपका सांसद जो है कितना प्यार लोगों का मिलेगा? मिलेंगा क्योंकि अभी हमारा संसद जो अभी मलब नीबतमान संसद है और हमारा इस बार का हमारा उमयद्वार है संसद के लिए 18-18 पार्लिमेंटी एलेक्शन के लिए है तो दक्टर इंधांग सुभा है जो पहला भी कर दो हजार उननाइश का हमारा उमयद्वार और संसद सिखिम का जितना भी जनता है सारे सिखिम का जनता चाहे कर्माचारी हो चाहे मजदूर हो चाहे बेफारी बर्गा हो चाहे स्टूडेन हो चाहे यूद्ध हो चाहे गव में बैटने वाला जितना भी हो गरीब आत में हो सब ने एसकेम पार्टी को प्यार किया है सिखिम करां पान साल में सिक्कीम का सेवा करके, सिक्कीम जनता का सेवा करके, उनका मन हम लोगी जीता है, प्यार मिला है। सिक्किम करांतिकारी का candidate जो भी हो चाहे उसके इंदरहंग के बतले में अगर दुसा हो चाहे उसके बतले में तीसरा हो तो वो लोग candidate उमेदार नहीं देखता है वो लोग party देखता है किस party ने क्या क्या है तो सिक्किम करांतिकारी मोर्शा ने पांच साल में पूरा काम क्या है इसलिए हर हाल में भे हमारा हिंदरांग सुभा हमारा लोक सभा का उमयदार वो पूरा पूरा जीत के फिर भी दूसे बार संसक बनेंगे एक गैरंटी है सर मैं यह कहना तो सर इस समय चुना का बिल्कुल बाहोल बिल्कुल जो चार पांच दिन रहे गए तो आप क्या प्रेडिक्शन करते हैं सर इस बार कितना प्यार जनता का आपको विधा सभाय में मिलेगा जनता ने मन बना चुका है क्योंकि जैसा एक प्रेडिक्शन तो बैलट बोट का होता है जो सर्कारी कर्माचारी टालते हैं तो 99% बैलट बोट में सुनाई दे रहा है देखा तो नहीं है लेकिन हर हर सर्कारी कर्माचारी जो भी election duty में बढ़ा है प्रेडिक्शन 99% सिक्षित करांती कारी मोर्चा के पक्षा में आ चुका है सब्सक्राइब करें 24 साल मेंस सब्सक्राइब लिइध मैं एफ 25 साले देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूले अगर अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें